So very good evening to all of you. So आज हम लोग डिस्कस करेंगे एक नया नोटिफिकेशन के regarding, that is Uttarakhand combined state lower subordinate service examination 2021 की, जिसमें वील बी टॉकिंग अबाउट कि सारा का सारा डेट ऑफ एग्जामिनेशन क्या है, कब से ये शुरू हो रही है ऑनलाइन एप्लीकेशन और कब तक हम लोग भर सकते हैं, क्या एलिजिबिलिटी है, कितनी पोजीशंस हैं, वैकेंसीज कहाँ कहाँ पे है और क्या एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया है। और साथ ही साथ हम लोग स्कीम ऑफ एग्जामिनेशन भी देखेंगे कि कौन-कौन से सब्जेक्ट्स जो हैं that are required to study for this particular exam. Okay, so इस एग्जाम के अंदर हम लोग बात करें तो it is a combined state civil lower subordinate service examination 2021, जिसको बेसिकली 9 अगस्त 2021 को बेसिकली नोटिफाई किया गया है। सो, इसमें हमारे पास जो है लास्ट डेट जो है that is 29 अगस्त 2021, तो 29 अगस्त 2021 is the last date to apply for this particular exam और हमें जल्दी से जल्दी इसको फिल कर देना है एज सुन एज पॉसिबल। ठीक है, सो आपको पता चल गया है कि डेट ऑफ एग्जामिनेशन क्लियर हो गया आपको कि हम लोग कब से कब तक इसको भर सकते हैं। आ, इसके अलावा जो इम्पोर्टेंट चीज़ें हैं वो हम लोग डिस्कस कर लेते हैं। फॉर एग्जाम्पल या सो नाउ कौन कौन सी इसमें बेसिकली वैकेंसीज है वो हम देखते हैं। जैसे फॉर एग्जांपल हमारे पास है vacancy number one, that is revenue department के अंदर नायब तहसीलदार की वैकेंसी है, 35 इसके पोजीशंस हैं और इसको अलग-अलग रिजर्वेशन के हिसाब से इसको डिवाइड कर लिया गया है। इसके अलावा हमारे पास कौन सी वैकेंसी है वो हम लोग देख लेते हैं। होम डिपार्टमेंट की वैकेंसी है, डिप्टी जेलर की वैकेंसी है, 27 इसमें पोजीशंस है। Food civil supply and consumer affair department की बात करें तो सप्लाई इंस्पेक्टर की 28 वैकेंसीज है। uh, आगे हम लोग चलें तो इसमें हमारे पास नेक्स्ट आती है मार्केटिंग इंस्पेक्टर, 50 वैकेंसी इसके अंदर आती है। फिर लेबर एनफोर्समेंट ऑफिसर 9 वैकेंसी है, एक्साइज इंस्पेक्टर आ गया, then we have tax inspector है, सीनियर केन डेवलपमेंट इंस्पेक्टर है एंड uh, खादी सारी इंस्पेक्टर है, 4 वैकेंसी इसके अंदर हमारे पास आती है। नाउ नेक्स्ट is कि अगर देखा जाए तो ये जो जितनी भी वैकेंसीज है इसमें टोटल जो नायब तहसीलदार की वैकेंसी है उसमें 35 जो पोजीशंस है उसके लिए क्या एलिजिबिलिटी है वो देख लेते हैं और क्या क्या इसका आ, कितना हमें इनकम है, ये सारी चीज़ें, सैलरी वगैरह। 35 पोजीशंस है इसके अंदर, इतनी लेवल 7 की सैलरी आपको मिलेगी। इसके लिए एलिजिबिलिटी ये है कि इसके लिए आपको स्नातक उपाधि होनी चाहिए, मतलब आपके पास ग्रेजुएशन डिग्री होनी चाहिए। इसमें डिज़ायरेबल क्वालिफिकेशन या थोड़ा बहुत आपको वेटेज उस चीज़ का मिलेगा कि अगर आप टेरिटोरियल आर्मी के अंदर सर्व कर चुके हैं, कर रहे हैं और कम से कम 2 साल का आपके पास ये सर्विस टेन्योर होना चाहिए। और साथ ही साथ अगर मान लीजिए आपके पास एनसीसी का ग्रेड बी का सर्टिफिकेट है तो इसके लिए आपके लिए बेस्ट रहेगा कि आप इस एनसीसी सर्टिफिकेट को भी बेनिफिट उठा सकते हैं इसका ग्रेडिंग का। नाउ उप कारापाल की अगर बात करें तो इतनी वैकेंसीज हैं, इसमें भी वही चीज़ें हैं जो मैंने आपको बताया कि इसके लिए भी ग्रेजुएशन ही चाहिए आपको, that's it. Okay, now next इसमें इंपॉर्टेंट चीज़ है कि ग्रेजुएशन चाहिए आप, और वही है एलिजिबिलिटी कि अगर टेरिटोरियल आर्मी के अंदर आप दो साल से ज़्यादा का सर्विस कर चुके हैं तो उसका बेनिफिट मिलेगा, और एनसीसी के कैडेट रह चुके हैं तो उसका भी आपको बेनिफिट मिलेगा। तो ये सारी के सारी चीज़ें हैं। फिर पूर्ति निरीक्षक की बात करें, अट्ठाईस पद आपके सामने है, स्नातक ही चाहिए और वही क्वालिफिकेशन है जो बाकियों की है। आ, उसके बाद निरीक्षक पचास पद इसमें आ जाते हैं। तो ये सारे के सारे जो एलिजिबिलिटी है ये थोड़ी थोड़ी अलग अलग एलिजिबिलिटी है, तो आप देख लीजिएगा, बट इसमें मेजरली तो सारी की सारी एलिजिबिलिटी ऑलमोस्ट सिमिलर ही है। अब इसमें मैक्सिमम एज जो है वो है 42 इयर्स, मिनिमम इज 21 साल, ठीक है। और इसमें बहुत स्पेसिफिकली बताया हुआ है कि अगर आपकी एज जो है डेट ऑफ बर्थ फर्स्ट जुलाई 2000 के बाद की है तो आप एलिजिबल नहीं है, और आपकी 2 जुलाई 1978 से पहले की है तो आप एलिजिबल नहीं है। तो इसके इसके बीच के अंदर ही आपकी एलिजिबिलिटी होनी चाहिए, ठीक है। तो ये आपको क्लियर हो चुका है। नाउ हम लोग बात करेंगे जो सबसे इंपॉर्टेंट है क्वेश्चन होता है कि इसका जो स्कीम ऑफ एग्जामिनेशन है वो क्या होना चाहिए, ठीक है। सो स्कीम ऑफ एग्जामिनेशन वही बेसिस है इसका, जनरल स्टडीज का पैटर्न होता है जहां पे आपके पास प्रीलिम्स है, मेंस है एंड आगे जाके इंटरव्यूज है। ये सारे सेंटर्स हैं आपके सामने, हल्द्वानी, हरिद्वार, रुड़की, देहरादून, ऋषिकेश, ये सारे सेंटर्स को आप अप्लाई कर सकते हैं। आ, में से किसी भी सेंटर को अप्लाई कर सकते हैं, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। इसके अलावा हम लोग बात करते हैं प्लान ऑफ एग्जामिनेशन। सो इसमें प्रीलिम्स का एग्जाम होगा, मेंस होगा। तो प्रीलिम्स के एग्जाम के अंदर आपके पास एक पेपर होगा जनरल स्टडी का और जनरल एप्टीट्यूड टेस्ट का, जो कि ऑब्जेक्टिव टाइप होगा, ठीक है। तो प्रीलिम्स एग्जामिनेशन में आपके पास जनरल स्टडीज और जनरल एप्टीट्यूड टेस्ट होगा ऑब्जेक्टिव टाइप का। मेंस की बात करें तो मेंस में आपके सामने होगा रिटन एग्जामिनेशन जो कि डिस्क्रिप्टिव लेवल का होगा, ठीक है। रिटन एग्जामिनेशन होगा, डिस्क्रिप्टिव टाइप होगा, और एक होगा आपका पर्सनालिटी टेस्ट इंटरव्यू, ठीक है। सो ये जो ऑब्जेक्टिव टाइप एग्जामिनेशन की बात करते हैं हम लोग, ऑब्जेक्टिव टाइप एग्जामिनेशन की बात कर रहे हैं, तो यहाँ पे आपके पास 150 मार्क्स का मैक्सिमम मार्क्स होंगे, टाइम आपको दो घंटे होंगे और डेढ़ डेढ़ सौ क्वेश्चंस होंगे। तो एक क्वेश्चन एक क्वेश्चन एक नंबर का होगा और ये आप याद रखिएगा। और इसके अलावा जो है, हाँ, तो प्रीलिम्स में आपके चाहे जितने मर्जी मार्क्स आ जाएं, कट ऑफ क्लियर कर रहे हैं, वेरी गुड। अगर कट ऑफ ये जो मार्क्स होंगे will not be added in your merit list, ठीक है, ये याद रखिएगा। मेंस की बात करें तो मेंस में हम लोग बात करते हैं रिटन एग्जामिनेशन सब्जेक्टिव टाइप है, तो इसमें हमारे सामने दिखता है दैट रिटन एग्जामिनेशन जो पेपर वन है जनरल स्टडीज़ का है और पेपर टू जो है एसे एंड ड्राफ्टिंग का है। तो आपके पास ये दो पैटर्न होंगे पेपर के, तो आप बिल्कुल इसको तैयार रखिए, अपना सब्जेक्टिव है। और इसमें बोला गया है कि 35% मार्क्स जो होने चाहिए वो एसे में होने चाहिए, ड्राफ्टिंग में होने चाहिए, ठीक है। उसके बाद मैक्सिमम मार्क्स आपके 50 नंबर इन पर्सनैलिटी टेस्ट के होंगे। सो, हमने मेजरली इसके बारे में डिस्कस कर लिया about the age, date of examination और मैक्सिमम कब तक आप इस एप्लीकेशन फॉर्म को भर सकते हैं, कौन-कौन एलिजिबल हैं, आ, क्या स्कीम ऑफ एग्जामिनेशन है, और जितने भी लोग हैं हु आर एलिजिबल और they want to serve for the civil administration, तो वो इस एग्ज़ाम को भर सकते हैं। और यहाँ पे जो है पैटर्न ऑलमोस्ट सिमिलर होता है, आप इसके लिए तैयारी भी कर सकते हैं, ज़्यादा टाइम नहीं लगेगा अगर आप ऑलरेडी एक ऐसे एस्पिरेंट हैं जो गवर्नमेंट एग्ज़ाम की तैयारी कर रहे हैं। So I hope you like this video and keep working hard. Thank you.